जै मातागी दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों आप सभी का हारदिक सुआगते महाकाली भुगत यानि यूटुब चैनल में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ ओम क्रिम कालिकाए नम्हा इस मंत्र को सभी लोग जपते हैं लेकिन इस तरह से कोई जपेगा जिस तरह से मैं आपको इस पीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ तो ग्यारा दिन में ही माता काली की शक्ती आपको प्राप्त हो जाएगी गारंटी के साथ जब आप इस मंत्र को इसकी बिधी के साथ सही तरीके से सही दिशा में जपेंगे कहने के तो इस मंत्र को सभी लोग जप रहे हैं लेकिन इसका जो सही तरीका जपनेगा इसकी सही दिसा की तरह सही बिधी के साथ अगर आप इस मंत्र को प्रती दिन अपने घर में पूजा पाट के समय मा काली का नाम जपेंगे तो आप लोगों को जादा दिन नी लगने वाले माता काली की शक्ति को प्राप्त करने में केवल ग्यारा दिन जिस दिन से आप इसको इसकी बिधी के साथ जपेंगे उस दिन से काउंट करके आप 11 दिन तक इस मंतर को जपें और 11 दिन में ही आपको मा काली की शक्ति प्राप्त हो जाएगी और जब आपको माता काली की शक्ति मिल जाएगी तो आप लोगों को कैसे पता चलेगा ये सवाल भी आपके मन में उठी रहा होगा लेकिन ये भी मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी के साथ ही बताने वाली हूँ लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेश्ट करना चाती हूँ अगर आप महाकाली भगत ग्यान यूटुब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब टू लाइक, सेर, कमेंट जरूर कर लेना क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे-ागे मिलने वाली है जो आस तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिलियोगी जितने भी मेरे माता काली की भगत हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं उन सभी भगतों के लिए ये बहुत ही खाल जानकारी है और कुछ भक्त ऐसे हैं माकाली के जो माताकाली के मंत्र को जबते हैं ओम क्रिम कालिकाए नम्हा इस मंत्र को प्रति दिन पूजा पाट में जबते रहते हैं और जो सच्चे भक्त हैं उनको इस मंत्र के साथ सतनुभवी संकेद भी मिलते होंगे गारंटी के साथ लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो इस मंत्र को जपते तो हैं लेकिन इसको सही दिसा में नहीं जपते हैं सही बिधी के साथ नहीं जपते हैं इस मंत्र की कोई बिधी होती है जिसकी बज़ा से इसको जपा जाता है ठीक है उसके साथ उसकी बिधी के साथ अगर आप इस मंतर को जपेंगे तो आपको जादा समय नहीं लगता जादा टाइम नहीं लगता माता काली की शक्ति को प्राप्त करने में केवल आप लोगों को 11 धिन में ही माता काली की शक्ति मिल जाती है जब आप लोग इस मंतर को इ इसने भी लोग इस मंतिर को जब भी जबने हाथ में अपने पास 21 लोंग को चांब करते हैं, क्योंकि इतना 180 वर कोई जपेगा तो उसके पैर ज्यादा ठक जाते हैं तो इसलिए जो भी जपते हैं वो बैठके जपते हैं तो जब आप इस मंतर को जपते हैं तो आप अपने एक हाथ में 21 लोंग रखें जैसे मालो आप उल्टे हाथ से जप रहे हो मंतर को माला को आपने कौन से हाथ से पकड़ते हो पनी जो भी रुद्राक्स की कैसी भी माला से आप मातकाली के इस मंतर को जपते हैं तो किस हाथ से माला को पकड़ते हो आपको हमेशा माला को बाए हाथ से पकड़ना चाहिए सीधे हाथ में आपको 21 लोंग रखें मुठी में बंद करके तब इस मंतर को बोलते रहना है और जैसे ही आप इस मंतर को 108 बार बोल लेंगे तो तुरंत आप लोगों को हाथ जोड़के वो जो लोग आपने अपनी मुठी में रख रखी है उस लोग को आप हर दिन रोजाना 11 दिन तक आपको पीपल के पेड़ पर रख के आनी है जो आप जपेंगे ठीक है 21 लोग आपको पीपल के पेड़ पर रख के रानी होगी जब आप इस मंतर को प्रति दिन जपोगे तो यह जो मंतर है इसकी साधना बता रही हूँ में आपको जो करनी है ग्यारा दिन की ग्यारा दिन में ही मा काली की शक्ती प्राप्त हो जाएगी जैसे मुझे प्राप्त हुई थी मैंने भी माता की शक्ती को जल्दी प्राप्त करने के लिए यही कारे किया था और इसी मंत्र का जाप किया था आप बात करते हैं कि आपको इ आपको एकमाला जकनी चाहिए मतलब कहने का है एक दिन में आपको दो माला का जा Abbond जरूर करना चाहिए 108 हाटवार तब ही आपको जल्दी शक्तियाँ परापत होते हैं जितना आप जाप करोगे उतना ही आपके सरीर में शक्तियों का वास होने लगता है समझ रहें कि कि सबसे बड़ी जो शक्ति होती है वो मंतरों में ही होती है मंतर से ही सारे काम किये जाते हैं चाहे वो अच्छे काम हो चाहे वो बुरे काम हो तो मंतरों से ही शक्तियां आगे चलती हैं तो आप लोगों को इस मंतरों को इस तरीके से जबना है 11 दिन की आपकी साधना रहने व महादे मातका लिया आप सभी की सारी मनुकाबना पूरी करें जैम